कि असलाम अलेकुम दोस्तों अमीद है कि आप सब खैरियत से होंगे एंबिया रेलोग्राफी में आपको शामदीद कहते हैं सामने से आ रही है 37 अब फरीद एक्सप्रेक्स जो के जी यू टुएंटी फॉर फाइव डबल से की लीड पर आप ही इजा बरदस्त तराइवल GU24 566 लोग की पैंस ही है काफी है तक 37 अप जी यू 20 की गयादत मेरे व्यार खान रेलिस्टेशन पर राइबल हो चुक है मौसम भी काफी जबरदस्त है हवा चल रही है इसकी वैसे इतनी कर्मी महसूस नहीं हो रही 37 अप पहले तो क्या नाम है एट जी एम यू 30 आर इसको समसाटा तक लीड करता लेकिन आप इसका रायर लिया गया है के लोगार से कराची ताजी है इसको जी यू 20 की लीड करेगा जाबर दस तराइबल हुआ था कि भी शार थाजी हो अजए लग्यों में समसाटारी करें इसकी जी कर दिस तराइबल हुआएबल वे इसकी जाँ राग्यों में धमैं तक ले दाष्टारी करेड़ल जाएबल दी चाहर हुआएबल कर दो अजिए और नब दो अजिए भॉट दो जो फॉट, अजगो हुट जी, U20 के गायदत में 30-70 आप परीद एक्सट्रेक्स काड़ी पार चलो चुक है और अब इसी के पीछ रही आएगी तकरीबन 5 अप ग्रीन लाइन जो के वो भी आज एक्टा लेट है इसी के साथ आज फरीद एक्सट्रेक्स भी डिएड़ एक्टा लेट सी ट्रीबन 2 आएगा लेट। वापी स्लोड दपार्चा 37 अप प्रीज एक्स प्रेक्स ग्लिएट से पर इम्यार खान रेलिस्टेशन से तुमेचर कल चुकी है अब नेक्स एक्शन देखने को मिलेगा फाइवप ग्रीन लेंगा जो के ग्लिएट पे होगा और अब वेट है सरफ और सरफ फाइवप ग्रीन लेंगा इस टाइम फॉर सेकंड एक्शन फाइवप ग्रीन लाइन जिसको अभी थिरू का सिगनल गिवन नहीं हुआ क्योंकि अपसे पान मिन पहले आपके सामने हमने देखा कि 37 अप फरीद एक्सप्रेक्स का डिपार्चर हुआ था अब फाइव आप मेरे ख्याल से अराइवल करके पांच मिन्ट या दो मिनट वेट करेगी उसके बाद इसको सिगनल होगा क्योंकि आई थिंक अभी 37 अप फरीद एक्सप्रेक्स ने तरंडा क्रॉस नहीं किया और आई थिंक कि सबसे बड़ी कंट्रोलर की गलती थी यहां पर अगर 37 को लूप करवा दे तो हमारी भी मोज़े हो जाती है और फाइव अब भी दुमादार स्पीर्ड में यहां से थ्रू पास हो सकती है फाइव अब ग्रीन लाइन आज बेसिकली गंटा लेट है और इसी के साथ साथ है इसका फरीद एक्सप्रेक्स और यह सिगनल गिवन हो चुका है और अब यह थ्रू कर सकती है यहां से हमारे हो दीन स्पथा देव स्पर्परवर देश्ट नुच अब इस्टा दबर्दस चगिंग साउंड, दबर्दस चगिंग साउंड अमेजिंग पुपास अज़ो है लेकिन मदा आया दबीछा भाई का एक्षा नहीं माशाला इतना अच्छा होता है देख के दिल खुश हो जाता है स्वीट रेक साउंड इससे गया सकते है, इस तैम वो प्रोड्यूस हो रहा है GU40 का विसल शायद half condition होगा, इंजिन काफी दूर गुदर चुक है और बहुत ही जबर्दस डिपार्चर डिपार्चर भी कह सकते हैं या थूरू पास कहले हैं काफी स्लो थूरू पास लेकिन जबर्दस्त मदा आ गया और नवीचा भाई का एक्षन देखने के बाद तो और दिल खुश हो गया था अभी विसल दो रहे हैं झाल